आइए जानते हैं आज के कुछ प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय खबरों को। पहले एक नजर आज की हेडलाइंस पर। पांच साल रिफॉर्म, परफॉर्म, ट्रांसफॉर्म के रहे, पीएम बोले दुनिया ने भारत की ताकत देखी। हल्द्वानी हिंसा पर बड़ा खुलासा, इंटेलिजेंस ने चार दिन में पांच बार जताई थी आशंका। नागौर में मुख्यमंत्री भजन लाल बोले चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न से सम्मानित करना ऐतिहासिक फैसला। चवन्नी नहीं हूं कि पलट जाऊं, बीजेपी से नजदीकी के बीच जयंत चौधरी को बयान पर देनी पड़ी सफाई। UP बिहार समेत इन 11 राज्यों में अगले चार से पांच दिनों में होगी बारिश, IMD ने जताया अनुमान। इंडिया गठबंधन को एक और झटका, चंडीगढ़ और पंजाब में अकेले लड़ेगी आप, सीएम केजरीवाल ने किया ऐलान। शाहिद वर्सेस रजनीकांत बॉक्स ऑफिस पर किसकी फिल्म ने मचाया धमाल, करोड़ों में हुई कमाई। तलाक की अफवाहों पर भड़की अंकिता लोखंडे, बोली मेरे रिश्ते को अपना नजरिया देने की जरूरत नहीं। और छठी बार वर्ल्ड चैंपियन बनने पर होगी भारत की निगाहें, ऐसा रहा है फाइनल तक पहुंचने का सफर। संसद के बजट सत्र के अंतिम दिन आज लोकसभा में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि ये पांच वर्ष देश में रिफॉर्म, परफॉर्म और ट्रांसफॉर्म के रहे। ये बहुत कम होता है कि सुधार हो, काम हो और हम बदलाव को अपनी आंखों के सामने होता हुआ देखें। सत्रहवीं लोकसभा के माध्यम से आज देश अनुभव कर रहा है और मुझे भरोसा है देश सत्रहवीं लोकसभा को जरूर आशीर्वाद देता रहेगा। अध्यक्ष जी, कभी-कभी सुमित्रा जी हास्य करती थी, लेकिन आपका चेहरा हमेशा मुस्कुराता हुआ रहता है। अनेक परिस्थितियों में आपने संतुलित प्रभाव से सदन का मार्गदर्शन और नेतृत्व किया, मैं आपकी प्रशंसा करता हूँ। उत्तराखंड के हिंसाग्रस्त हल्द्वानी शहर के बाहरी इलाकों से कर्फ्यू हटा लिया गया है, लेकिन बनभूलपुरा क्षेत्र में ये लागू रहेगा। दूसरी ओर घटना की मजिस्ट्रियल जांच के आदेश दे दिए गए हैं। कुमाऊं के कमिश्नर को इसकी जिम्मेदारी देते हुए पंद्रह दिनों के अंदर उनसे रिपोर्ट मांगी गई है। दूसरी ओर अफसरों पर भी अब सवाल खड़े होने लगे हैं। सूत्रों के अनुसार बनभूलपुरा हिंसा के पहले चार दिन में पांच इंटेलिजेंस रिपोर्ट दी गई थी, जिनमें साफ तौर पर इस रिपोर्ट में हिंसा होने की आशंका जताई गई थी। साथ ही कई और आवश्यक सुझाव दिए थे, जिन्हें कार्रवाई के दौरान अमल में लाया जाना जरूरी बताया था। मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने कहा कि देश के पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय चौधरी चरण सिंह, पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय पीवी नरसिम्हा राव एवं हरित क्रांति के जनक एम एस स्वामीनाथन को भारत रत्न से विभूषित करना ऐतिहासिक निर्णय है। शर्मा ने भारत रत्न सम्मान की घोषणा पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आभार जताया। शर्मा ने कहा कि जीवन पर्यंत किसान हितों के लिए कार्य करने वाले पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न से सम्मानित करने का निर्णय देश व प्रदेश के असंख्य किसानों का सम्मान है।
जयंत चौधरी के हालिया बयानों से ये लगभग तय हो चुका है कि आगामी लोकसभा चुनाव में राष्ट्रीय लोकदल उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन करेंगी। बस औपचारिक घोषणा होनी बाकी है। मोदी सरकार ने पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह को भारत रत्न देकर इस पर मुहर लगा दी है। अपने दादा को भारत रत्न मिलने पर जयंत चौधरी ने पीएम मोदी को धन्यवाद दिया और उनकी तारीफों के पुल बांधे। इस बीच जब पत्रकारों ने उनसे एनडीए में जाने को लेकर सवाल पूछा तो जयंत ने कहा, अब मैं किस मुंह से इनकार करूं। इस बीच जयंत चौधरी के एक पुराने बयान की चर्चा हो रही है, जिसमें उन्होंने भाजपा के साथ जाने के बारे में पूछने पर कहा था, चवन्नी थोड़ी हूं जो पलट जाऊंगा। विपक्षी इस बयान की याद दिलाकर जयंत चौधरी पर कटाक्ष कर रहे हैं। देश के कई राज्यों में अगले चार से पांच दिनों तक बारिश होने की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग का कहना है कि UP और बिहार समेत देश के 11 राज्यों में बारिश हो सकती है। वहीं पंजाब, हरियाणा और दिल्ली में न्यूनतम तापमान 5 से 10 डिग्री सेल्सियस के बीच बना रहेगा। मौसम विभाग के मुताबिक 9 फरवरी को अरुणाचल प्रदेश और हिमालय में हल्की बर्फबारी और पश्चिम बंगाल और सिक्किम में हल्की बारिश हो सकती है। वहीं साइक्लोनिक सर्कुलेशन प्रभाव के चलते 10 से 14 फरवरी के बीच पूर्वी मध्य प्रदेश, विदर्भ और छत्तीसगढ़ में हल्की बारिश हो सकती है। लोकसभा चुनाव से पहले इंडिया गठबंधन को एक और झटका लगा है। नीतीश कुमार, ममता और अखिलेश के बाद अब आम आदमी पार्टी नेता अरविंद केजरीवाल भी कांग्रेस से नाराज दिख रहे हैं। उन्होंने ऐलान कर दिया है कि चंडीगढ़ और पंजाब में वो किसी से गठबंधन नहीं करेंगे। आम आदमी पार्टी पंजाब और चंडीगढ़ की चौदह सीटों पर अकेले ही चुनाव लड़ेगी। आम आदमी पार्टी ने अपने एक्स अकाउंट पर अरविंद केजरीवाल का वीडियो शेयर किया है, जिसमें उन्होंने इसका ऐलान किया है। इस वीडियो में आप राष्ट्रीय संयोजक ने कहा है कि आप पंजाब की तेरह और चंडीगढ़ की एक सीट पर अकेले चुनाव लड़ेगी। आप इन सभी चौदह लोकसभा सीट पर चुनाव लड़ेगी। हाथ जोड़कर लोगों से आशीर्वाद मांगता हूं, झाड़ू का बटन दबाकर आपको चौदह की चौदह सीट जिताएंगे। इस शुक्रवार को दो ऑडिशंस को दो अलग-अलग जोनर की फिल्मों की ट्रीट मिली है। एक तरफ जहां शाहिद कपूर, कृति सैनन स्टारर तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया रिलीज हुई, जो कि एक रोमांटिक ड्रामा फिल्म है, वहीं दूसरी तरफ थलाइवा रजनीकांत के pan India sports drama film Lal Salaam release हुई। बॉक्स ऑफिस पर दोनों ही फिल्मों को ठीक-ठीक ओपनिंग मिली। तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया फिल्म में रोबोट और इंसान के बीच पनपती लव स्टोरी को कॉमेडी तरीके से दिखाया गया है। मशीन के साथ जुड़े इंसानी इमोशंस को फैंस ने पहले दिन काफी अच्छा रिस्पांस दिया। सैकनिल्क की रिपोर्ट को देखें तो बॉक्स ऑफिस पर पहले दिन शाहिद कृति की फिल्म ने नॉर्थ इंडिया में 6.7 करोड़ की कमाई की।
बिग बॉस 17 के फिनाले को खत्म हुए काफी दिन हो गए हैं, लेकिन बिग बॉस के प्रतियोगियों से जुड़ी खबरें लगातार सुर्खियां बटोर रही है। टेलीविजन की मशहूर अभिनेत्री अंकिता लोखंडे और उनके पति विक्की जैन शो के बाद भी लगातार चर्चा में बने हुए हैं। बिग बॉस 17 के ग्रैंड फिनाले के लगभग दो हफ्ते बाद अंकिता लोखंडे ने अब खुलासा किया है कि शो ने उनके मानसिक स्वास्थ्य पर असर डाला है। Social Media पर लगातार अंकिता और विक्की को लेकर कई सवाल उठ रहे हैं। अभिनेत्री ने अब अपने रिश्ते पर सफाई दी है। बिग बॉस 17 के खत्म होने के काफी दिनों के बाद अंकिता अब जाकर मीडिया से मुखातिब हो रही हैं। एक इंटरव्यू में अंकिता ने विक्की संग अपने रिश्तों को अपने रिश्ते को लेकर कहा, एक बार जब मैं बाहर आई तो बाहर मीडिया खड़ी थी और उनके साथ काफी सारे सवाल भी थे। एक दबाव था। हालांकि कोई भी आप पर दबाव नहीं डाल रहा है, लेकिन मैं दबाव महसूस कर रही थी। आईसीसी अंडर 19 वर्ल्ड कप का फाइनल मैच रविवार 11 फरवरी को भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेला जाएगा। ये ब्लॉकबस्टर मुकाबला बेनोनी के वेलुमूर पार्क में होगा। मैच भारतीय समय अनुसार दोपहर डेढ़ बजे से शुरू होगा। भारत ने सेमीफाइनल में साउथ अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया ने पाकिस्तान को हराकर फाइनल का टिकट हासिल किया है। उदय सहारन की कप्तानी में भारत ने सेमीफाइनल में अफ्रीका पर दो विकेट से करीबी जीत हासिल की। ऑस्ट्रेलिया ने सेमीफाइनल मुकाबले में पाकिस्तान को एक विकेट से हराया था। रविवार को बेनोली के Sahara park Willowmoore cricket stadium में under 19 cricket world cup final में भारत का मुकाबला ऑस्ट्रेलिया से होगा। भारत लगातार दूसरी बार और कुल छठी बार खिताब जीतना चाहेगा।